आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट, प्रश्न है हीलियम के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? ठीक है, मतलब हम लोगों को गलत वाला बताना है। और देखिए पहला बोला गया इसका उपयोग प्रबल अतिचालक चुंबक को उत्पन्न करने में एवं उसे बनाए रखने में होता है। बिल्कुल हीलियम का प्रयोग किया जाता है प्रबल अतिचालक के बनाने में और उसे लगातार बना रहे उसके लिए भी हीलियम का प्रयोग हम लोग करते हैं। ठीक है, दूसरा हम लोगों को बोला गया इसका उपयोग कम तापमान पर प्रयोग करने के लिए क्रायोजेनिक कारक की तरह होता है। बिल्कुल, ये क्या है, एक तो इसका अणुभार कम होता है और अक्रिय है, तो ये गैस जो होगा वो क्या करेगा, ठंडा करने में प्रयोग किया जाएगा, यानी कि क्रायोजेनिक कारक के तरह प्रयोग किया जाता है। तो बिल्कुल ये भी कथन सही है। तीसरा बोला गया इसका उपयोग हाइड्रोजन के स्थान पर गुब्बारों में को भरने में होता है क्योंकि यह हल्की एवं अज्वलनशील है। तो सबसे पहले तो हाइड्रोजन का अणुभार जो होगा वो क्या होगा, दो होगा, जबकि हीलियम का क्या होता है, चार होता है। तो ये क्या हो गया, हीलियम जो है H2 से भारी हो गया। ठीक है, यानी कि ये जो बोला गया क्योंकि यह हल्की एवं अज्वलनशील है, तो अज्वलनशील तो होगा लेकिन हल्का नहीं है हाइड्रोजन से। साथ ही साथ प्रयोगों द्वारा यह भी मिला है कि हीलियम जब मानव शरीर में जाता है तो आवाज़ बदलने लगता है, इस वजह से गुब्बारों में भरने के काम हीलियम को नहीं लिया जाता। यानी कि ये कथन हम लोगों का क्या हुआ, गलत हुआ, और इसी वजह से हम लोग उत्तर क्या चुन लेंगे, तीसरा विकल्प। ठीक है, अब चौथे में बोला गया है कि इसका उपयोग नाभिकीय रिएक्टर में गैसों को ठंडा करने में होता है, तो क्रायोजेनिक है और अक्रिय है, इसी वजह से नाभिकीय रिएक्टर में भी प्रयोग किया जाता है, तो ये भी कथन सत्य है। तो केवल उत्तर क्या हो जाएगा, तीसरा विकल्प। ठीक है, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।